खबर जस्वपूर के राजबूर से जहां पर बारिश के कारण फीब का नदी पर बना पुल बांध एक बार फिर से खलती ग्रस्त हो गया है बही है सेंचाई बीभाग प्रशासन के लापरबाही भी सामने आई है क्योंकि फीका नदी से लगतार भारी बारिश के कारण भारी मात्रा में खरन का कारोबार भी चलता रहता है लेकिन प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं देता है बता दें कि यहाँ पहले भी बांध एक श्रतिगरस्त हो गया था जिसका सेंचाई बिभाग ने मरंमत कारिका किया था लेकिन फिर बारिश के चलते बांध श्रतिगरस्त हो गया है वहीं किसानों का कहना है कि नांदेड चीनी मिल पर खत्रा मंड रहा था नजर आ रहा है उपजलादिकारी गौरब चटबान ने कहा कि संसाइब भाग को निर्देशत किया गया है जल्द से जल्द समस्या का निश्टरण किया जाए जस्पूर्सी प्रदीप स्रीबास्तव की रिपॉर्ट है कि अधिन हो गए लगातार पानी आते होए थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा है बराबर प्रशासन काम कर रहा है पानी डेली उपर पहाल पर जोज वर्षा होने के खरण काम पूरी तरह से नहीं पारा है दिकते आ रही है नुफसान तो काफी हुआ है सामने किसानों का जो अधिन करने के लिए प्रशासन ने एक नहर तिकन अधी मालग से बनाई है जो पानी को आधा रूड़ेट चेंज करेगी जिससे यहां काम करने में आसानी हो नहीं हो पाया सूचना देने के बाब जो आज जो प्रशासन को खड़ी मैनत कर लिए इसका कर दो गार ज़ा दो अधिन को जयादा खत्रा बनावा जो जो नहीं की और जो दिर्दकाली कारवाई हो सकती और खनाता है तो हमने जो भी उसमें कर सकते तो अगे भी करेंगे और अगे बी आगे एसलिए जो है एक टीम बना के जो है वहां पे अपने अमीन और पटवारी तूटी रात में लगाई है कि ताकि जो है अगर यदी कोई ऐसी समझ से आती है तो अथकाल पुलिस के साथ मिलकर उसका समधान करेंगे इसके लिए कर लेक बैठक भी बुलाई गई थी और दानों को भी बलाए गया था और इसलिए जो है वहां पे जो है इसके पूरा परयास के जाएगा कि इस तरह की चीजें की पुनारुति ना हो शीर करते सीकरी उनको का गया कि जतनी जल्दी हो से को उतनी जल्दी उसको बना देगा